Hello everyone, this is Bushra Khan, welcome to Samaa podcast. आज हम बात करेंगे हाल ही में मिस्टर imran riaz khan के होने वाले एक इंटरव्यू की। एक डेढ़ घंटे का लंबा सा इंटरव्यू उन्होंने दिया है और एकदम से ना एक उनका कमबैक हुआ है, जिसे कहते हैं ना कमबैक विद वेंजेंस, वो वाला हिसाब था। मैं पूछना चाहूँगी और मैं जानना चाहूँगी कि इस इंटरव्यू की वजह क्या है, क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, किसने करवाया है, या खुद बना है या कि नहीं। I just want to know about it. इसके अलावा मैं बात करूँगी मिस्टर इकरारुल हसन साहब की। सुनने में आ रहा है कि उन्होंने तीसरी शादी करी है। अब उनकी तीसरी शादी हो गई है या ये सिर्फ बातें हैं, इस बारे में भी जानेंगे मिस्टर अब्दुल सत्तार खान से, जो कि मेरे साथ आज मौजूद है समा स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये बताइए, अभी आपने सुना होगा मिस्टर imran riaz khan का जो अभी रिसेंटली इंटरव्यू है, obviously he had been through crisis, एकदम से ही कम बैक हुआ है उनका और आते ही उन्होंने फ्रंट स्क्रीन पे इंटरव्यू दे दिया। अब इस इंटरव्यू की क्या वजह है?
मैं अब्दुल सत्तार खान हूँ। एक किसी और जर्नलिस्ट पर, एक और किसी मीडिया पर्सन पर, एक एंकर पर्सन पर कोई ऐसी बात होती है कि किसी को एजेंसी उठा के ले जाए, किसी के साथ मार धाड़ वाला प्रोग्राम हो जाए या किसी एंकर को गोलियां लग जाएं, तो अब्दुल सत्तार खान साहब जो स्क्रीन पे आते हैं, उस स्क्रीन पे अगर इस तरह का तास्सुर दे दें कि जो कुछ उसके साथ हुआ
हम्म। जी जी। जी। हम्म।
वो ठीक था, और अगर कुछ अरसे बाद अब्दुल सत्तार खान के साथ वही हो जो दूसरों के साथ, एंकरों के साथ हुआ था, फिर अब्दुल सत्तार खान के पास मॉरल ग्राउंड्स पे, अखलाकी तौर पे जवाज़ बहुत ही कम रह जाता है।
अच्छा, ठीक है। हम्म। ठीक है।
मुझे लोग कह सकते हैं कि सत्तार खान साहब, आप जब दूसरों पे ये चीज़ हुई तो आप स्क्रीन पे आके आप तो कुछ और कह रहे थे कि जो कुछ हुआ ठीक हुआ इनके साथ, जब आपके साथ हो गया तो आप किस तरह कहेंगे, किसी से रिक्वेस्ट करेंगे कि देखें मेरे साथ ज़्यादती हो गई, ठीक है।
हम्म।
अगर मैं किसी के साथ ज़्यादती हो जाए, एंकर पर्सन के साथ, मीडिया पर्सन के साथ, और मैं कहूँ कि ये गलत हुआ है, इसके साथ ज़्यादती हुई है, तो कल को अगर मेरे साथ होता है तो मेरे पास मॉरल ग्राउंड्स पे, अखलाकी तौर पे मेरे पास जवाज़ होगा कि मैं ये बात कर सकूँ।
जी। हम्म।
लेकिन अगर मैं ये कह, कहता रहा हूँ कि इन गोलियाँ ਵੱਜੀਆਂ ਨੇ एंकर पर्सन ठीक ਵੱਜੀਆਂ ਨੇ, अगर इसको किसी एजेंसी ने उठाया ठीक उठाया, अगर इसके साथ कोई तराव हुआ है, गायब हुआ है तो ठीक हुआ है, क्योंकि कौमी सलामती के ख़िलाफ़ जा रहा था। ये कौमी जो नेशनल इंटेग्रिटी होती है, नेशनल हमारे इंटरेस्ट होते हैं, वो कई दफ़ा होते हैं, वो लचक पैदा करते हैं कि आज मैं नेशनल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ चल रहा हूँ, कल आप नेशनल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ चल रहे हैं।
हम्म। You right.
तो इस तरह से चीज़ें Pakistan में चलती रहती हैं। हमने उन सब चलती हुई चीज़ों में हमने अपनी सूझबूझ के साथ आना कि जो कल किसी के साथ हुआ था आज मेरे साथ हो सकता है, आज जो किसी के साथ हुआ है कल आने वाले वक्त में मेरे साथ हो सकता है, तो मुझे बड़ा संभल के उसका करना पड़ेगा।
ठीक है। जी।
अगर मैंने कह दिया कि ठीक हुआ है जी बाकियों के साथ जो मुझसे पहले होता रहा, और जब मेरे साथ हो तो मैं किस मुंह से किसी को कहूँगा ये मेरे साथ ज़्यादती हो रही, मैं नहीं कह सकूँगा।
ज़्यादती हो रही है। जी।
मैं अपना मॉरल ग्राउंड्स पे ग्राउंड लूज़ कर चुका हूँ। तो imran riaz khan जब ये मामलात हुए, उससे पहले भी एक चीज़ हुई थी कि एक किसी के और के शो में imran riaz khan के मुंह से निकल गया था। मैं उसे ये कहूँगा मुंह से निकला था। वो ये निकला था कि एक मिट्ठू साहब हैं कोई, उनका ताल्लुक उस वक्त के chief of army staff general Bajwa के साथ ये था कि दोनों, हाँ, दोनों की बेटी मिट्ठू, इनका दोनों का बेटे बेटी का एक दूसरे को बेटा बेटी दी हुई है।
मिट्ठू साहब नाम नहीं बता सकते सही। हम्म।
तो इनके मुंह से, imran riaz के मुंह से निकल गया था कि Pakistan में ख़ास एरिया है, उस एरिया में कोई भी काम आपको हो तो आप मिट्ठू के बगैर नहीं करवा सकते।
ठीक है, अच्छा मिट्ठू साहब।
अब हुआ ये कि उसके बाद अचानक चीज़ देखी कि imran riaz khan स्क्रीन पे आए, उन्होंने एक वी लॉग किया।
हम्म। जी।
वी लॉग में उन्होंने कहा कि जनाब मुझसे गलती क्या हुई, मैं बगैर तहकीक के मैंने बात कर दी थी।
ठीक है।
मिट्ठू के बारे में जो बात की मैंने बगैर तहकीक के कर दी। और ये असल में बात ये थी, जो एंकर था, उस यूट्यूब एंकर जो था, वो मुझे उकसा रहा था, वो चाह रहा था कि मैं फ़ौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ख़िलाफ़ बोलूं और फ़ौज के बारे में इम्प्रेशन इस तरह का जाए।
जी। हम्म।
तो इसमें मेरा कसूर कोई नहीं है। अब ये देखने वाली बात है, अगर मैं पॉडकास्ट में बैठा हूँ और मैं सीरियस एलिगेशन के साथ आता हूँ किसी के बारे में, और बाद में मैं ये कहूँ कि जी मैंने तो तहकीकात की ही नहीं थी, मैं तो सुनी सुनाई बात पे आ गया था, मैंने सुनी सुनाई बात को दोहरा दिया, मेरे पास सबूत कोई नहीं है, मैं माजरत करता हूँ फ़ौज से भी, जर्नैल से भी, और अपने चैनल के मालकान से भी मैं माजरत करता हूँ। अब पता नहीं चैनल के मालकान ने उसे कुछ कहा था कि ये जनाब आपने क्या किया, अगले सबूत मांग रहे हैं, अगले सबूत मांग रहे हैं।
हम्म।
ऑब्वियस बात है, मैं यहाँ आपके सामने बैठा हूँ, कोई ऐसी बात कर जाऊँ सीरियस एलिगेशन, और मैं एंकर हूँ, मैं सबूत के बगैर अगर बात कर गया ना तो मेरे पास ऑप्शन कोई नहीं होगी माँ सिवाय सुप्रीम कोर्ट में जाके हर एक के पाँव में हाथ जोड़ के माफ़ी मांगना, या फिर वो जो हर्जाने का दावा नहीं होता कि अन्य पैसे दे, मैं कहाँ से लाऊंगा।
हम्म।
तो मैंने सीरियस एलिगेशन में सबूत के साथ आना, मैंने इस पे नहीं आना कहा जा रहा है, सुना जा रहा है, लोग ये कहते हैं, तो जो कहा जा रहा है, सुना जा रहा है, लोग ये कहते हैं, तो कोई नई बात है जो आप स्क्रीन पे आके कह रहे हो? आपने तो स्क्रीन पे वो बात करनी है जो उससे पहले कभी नहीं हुई। अब लोग कह रहे हैं, सुना जा रहा है, कहा जा रहा है, मैंने भी कह दिया। तो अपनी आप अपना जो केस है ना वो वीक्स करना शुरू कर देते खुद अपने हाथों से। होना ये चाहिए था। अब ये एक जिम्मेदारी है imran riaz khan की कि वो अपने पॉडकास्ट में आता है, वीलॉग में आता है, वो हमें बताए कि उठाने वाले कौन थे, किन्होंने उनको उठाया था, वो कौन सी एजेंसी थी, जितना अरसा वो अंदर रहे, क्या कुछ हुआ। उनके बोलने की ताकत का पहले हमें ये बताया गया कि उनके बोलने की ताकत मुतासर हो गई है, वो बोल नहीं सकते, तो उन्हें बताना पड़ेगा कि ये ताकत मुतासर क्यों हुई, जिन्होंने मुझे उठाया था उन्होंने क्या क्या मेरे साथ जुल्म किया, क्या क्या उन्होंने मेरे साथ ज़्यादती की। क्योंकि हम लोग जो बाहर बैठे हुए लोग हैं, हम तो टेवे मारेंगे, टेवे समझती हूँ, तुक्के मारेंगे।
जी।
जो अंदर गया है, जो बाहर आया है, जो आके बैठा उसे एक एक चीज़ का पता है कि मुझे उठाने वाले कौन थे, उनके मकासद क्या थे, तो उसे बताना पड़ेगा। स्क्रीन पे आके वो बताएगा ना, सच वो ही बता सकता है, हम तो नहीं बता सकते, हम टेवे मार सकते हैं। सोशल मीडिया में हम टेवा मार देंगे, ये हुआ था वो हुआ था, उसका ताल्लुक ही नहीं होगा, ये हुआ था वो हुआ था, वो तो वो बता सकता है जिसके साथ हुआ था।
जी।
तो imran riaz khan की ये बनती है कि हम उसके साथ हैं, कि आके बताया कि जी मेरे साथ ये हुआ था, आप समझ लें जी, मैं क्या समझ लूँ, बताने वाले तो आप हैं।
हम्म।
जिनको गोलियां लगी थी उन्होंने बताया था कि हमें गोलियां मारने वाला कौन था, वो साबित करे ना करे लेकिन वो बता रहा है मुझे गोलियां मारने वाला कौन था।
हम्म।
तो imran riaz khan के ऊपर भी ये जिम्मेदारी आती कि उसे बताना पड़ेगा उठाने वाले कौन थे और वो क्या चाहते थे और क्या वो अपने मकसद में कामयाब हुए, क्या मैं अब उस तरह का हूँ या नहीं हूँ।
मेरे साथ जो बैठे हुए सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनकी सिर्फ अब तक एक शादी हुई है, वो एक निभा रहे बहुत मुश्किल से या बहुत खुशी से, I don't know. इंसान वही करता है जो इंसान का दिल करता है। जैसे अगर इकरारुल हसन की बात की जाए तो सुनने में आ रहा है कि उन्होंने तीन शादियां की हैं, अब तक उनकी तीसरी शादी हो गई है।
नहीं नहीं नहीं, सुनने में नो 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 नो, पहले जो बात कही थी उस तरह करो।
मैं तो वो बात कर चुकी हूँ। अब मुझे ये बताएं कि आपकी तो इस उम्र तक एक शादी है और एक ही आप निभा रही हैं और अच्छी बात है, लेकिन अगर इकरारुल हसन साहब को देखा जाए तो क्या आपको फील नहीं होता कि उन्होंने इतनी छोटी सी उम्र में तीन तीन तीर मार लिए हैं और तीन बाजियाँ ले ली हैं?
आपकी शादी हो गई?
नहीं, आप मुझे तो छोड़ देना, मैं तो एंकर हूँ, मैं तो कुछ भी पूछ सकती हूँ, लेकिन मुझसे कोई कुछ नहीं पूछ सकता। मेरा तो स्टेटस ही ये है, ये देख लें, माय सीट इज डिफरेंट.
मैंने फिर दोबारा पूछ रहा हूँ, आपकी शादी हो गई है?
नहीं, मेरी शादी नहीं हुई भी जी, लेकिन मैं तो आपसे पूछ रही हूँ।
तो आप ऐसा कीजिएगा, इकरारुल हसन के स्टेप्स को फॉलो करना शुरू कर दीजिएगा।
किस खुशी में?
ये अब आपने उसको आइडियलाइज़ किया कि उसकी तीन हो गई और मेरे सामने जो बंदा बैठा है उसकी एक हुई है,
मैंने उसको आइडियलाइज उन लोगों के सामने किया है कि उसने एक जवानी में, कम उम्री में तीन बाजियां ले ली है।
तो आप भी, आपके पास गुंजाइश होगी।
और यहाँ लोग वर्ल्डली अफेयर्स में भरे रहते हैं और एक बीवी से तंग आए होते हैं, लेकिन आप एक निभाना और उसने तीन चार सालों में तीन चार रख ली हैं।
वो एक बात होती है, जैसे imran khan की बात होती है कि imran khan पे ख़वातीन तवज्जो देती हैं, इसी तरह हमारे मीडिया पर्सन जो है ना, उसमें इकरारुल हसन और वसीम बदामी, इन पे भी ख़वातीन तवज्जो देती हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, आइए, आप कैसे कह सकते हैं?
ठीक है, कई बंदे हैं जिन पे ख़वातीन तवज्जो, ये बहुत सारी चीज़ें हैं, किसी बुनियाद पे मैं कह रहा हूँ, मैं भी, मेरा टाइम गुजरा है बहुत।
किस बुनियाद पे कह रहे हैं आप ये?
एक आधा और है उसके साथ भी गुजरा है, जिसको मैं कहता हूँ कि जिसमें आप कहते हैं कि ये वो लोग हैं, तीन एंकर, तीसरे का नाम नहीं ले रहा क्योंकि उसका तीसरे का जिक्र इस तरह से आया नहीं। इन पे ना ख़वातीन का वैसे होता है, जब आप फेम पे आती हैं ना, जब आप स्क्रीन पे आती हैं तो एक आपका ऑरा बनना शुरू होता है। कुछ लोगों का ऑरा ऐसा होता है जिस पे ख़वातीन तवज्जो देना शुरू कर देती हैं, कुछ का ऑरा ऐसा नहीं बनता कि ख़वातीन उस पर तवज्जो दें।
जी।
तो इकरारुल हसन एंड वसीम बदामी, इन दोनों पे ना ख़वातीन का एक ख़ास तरीके से था।
जी।
वो एक दफ़ा किसी जगह पर किसी कैफ़े में हम सारे ही थे, मैं नया नया टीवी चैनल में आया था, एक दो महीने हुए थे, दो हज़ार मैं तेरह की बात कर रहा हूँ, एक दो महीने हुए थे मेरा मीडिया चैनल में मैंने शो शुरू किया था। बाकी कई एंकर थे। हम किसी जगह पर गए तो वहाँ पर कोई लड़कियाँ थी, उनका कोई आपस में था, कोई कोई आपस में उनका कोई किस कोई पास हुआ था, कोई सेलिब्रेट कर रही थी या किसी ने कोई पार्टी रखी हुई थी, दिन के वक्त खाना था, वो कोई तीस पच्चीस तीस थी। जब उनका खाना ख़त्म हुआ, पहुँचे ही थे, तो पच्चीस की पच्चीस या छब्बीस सत्ताईस वो आई हैं, हम सारे एंकर बैठे हुए थे, वो सिर्फ सेल्फी खिंचवा रही थी वसीम बदामी के साथ। तो मैंने कहा, मैं कहा वसीम बदामी है ना, बाकी एंकरों का मैं कहा यार तुम भी तो, तुम लोग भी तो एंकर हो, तुम लोग भी तो टीवी में आते हो, किसी एक लड़की ने तुम्हारे साथ सेल्फी नहीं खिंचवाई, वसीम बदामी के साथ खिंचवाई। तो वो जब चले गए और काफ़ी बीस पच्चीस मिनट लगे, कभी दो लड़कियां खिंचवा रही, कभी तीन, कभी ग्रुप खिंचवा रहा है, कभी एक, कभी ये खिंचवा रहा है। अब ये हमारे सामने था कि बाकी एंकर भी बैठे हुए थे, वो आके बैठा है, तो मैंने कहा वसीम बदामी है तू देख कि तू शोरा आफाक बुलंदियों पर तू है, तेरी फ़ैन फॉलोइंग देखो कितनी है। मैंने साथ एक बात कर दी जो वसीम बदामी ने कहा कि खान साहब आज के बाद मत कीजिएगा। वो बात की, मैं क्या अगर वसीम बदामी आपको स्क्रीन ना मिली होती तो शायद आपकी बेगम आपके साथ सेल्फी ना खिंचवाती। ये स्क्रीन का ग्लैमर होता है, स्क्रीन के ग्लैमर की वजह से कुछ लोगों को इसका मिल जाता है हिस्सा कि जिसकी वजह से औरतें उनकी तरफ आ जाती हैं, कुछ को नहीं मिलता, वो अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी। आपको मायूसी इसलिए हो रही है कि आपका जिक्र किसी ऐसी जगह पे नहीं है। अगर आपका जिक्र मैं कर देता तो आपके चेहरे के तासुरात बदल जाते, आपको खुशी होती कि मेरा भी जिक्र हो रहा है।
हम्म।
लेकिन अब चूंकि हम लोग इकरारुल हसन वगैरह की शादी की बात कर रहे हैं तो इसका एतराज़ का जवाब तो उनकी बेगमात ही दे सकती हैं ना। अब आप कहेंगे कि जी वो मैं मैं उनसे शो कर लेती हूँ, तो उनके साथ करें जाके, उनसे पूछें कि जी इकरार की बार बार की शादियों पे आपको क्या एतराज़ है। जब वो एतराज़ बताएंगी तो वो जस्टिफाइड होगा।
Thank you, such a great idea.
हाँ।
ठीक है जी, thank you, thank you for being here today and thanks to you as well. Thank you guys for watching us. अभी तो चलता रहेगा मामला, देखते हैं आगे क्या होता है क्या नहीं होता, but I want you guys to just stay connected with Samaa podcast.
Just stay tuned because we are definitely catching up until we get to the next episode. Till then, just don't forget to share, like, and subscribe at Samaa Podcast. Bushra Khan's just leaving. Bye bye.